ये आकाशवाणी का सागर केंद्र है। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन 102.6 मेगाहर्ट्ज पे। आइए सुनते हैं ये परिचर्चा। इस परिचर्चा में भाग ले रहे हैं सिटी मजिस्ट्रेट सागर पवन बारिया और डिप्टी कमिश्नर नगर पालिक निगम सागर डॉक्टर प्रणय कमल खरे। और इस परिचर्चा का विषय है कंटेनमेंट क्षेत्र की चुनौतियाँ। परिचर्चा का संचालन कर रहे हैं दीपक निषाद और परिचर्चा का संयोजन किया है डॉक्टर संजय सिंह वर्मा ने। तो आइए सुनते हैं ये परिचर्चा। नमस्कार श्रोताओं, स्वागत करते हैं आपका इस परिचर्चा में। बेहद खास विषय है आज के इस परिचर्चा में और बेहद खास मेहमान हमारे साथ इस परिचर्चा में आज जुड़े हैं। हम बता दें कि हमारे साथ आज इस परिचर्चा में भाग लेने के लिए पवन बारिया साहब हैं, आप हैं सिटी मजिस्ट्रेट सागर और डॉक्टर प्रणय कमल खरे साहब, आप डिप्टी कमिश्नर नगर पालिक निगम सागर से हमारे बीच उपस्थित हैं। आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। हम सभी जानते हैं कि लॉकडाउन के बाद देश अब अनलॉक की तरफ़ बढ़ रहा है, यानी एक जून से तमाम जो गतिविधियाँ हैं, चाहे वो व्यावसायिक हो, किसी भी प्रकार की गतिविधि हो, उसको फ़ेज़ वाइज मैनर में, यानी कि चरणबद्ध तरीके से सारी चीज़ें खोली जा रही हैं। तो ऐसे में चुनौतियाँ बहुत बढ़ गई हैं, ना सिर्फ़ प्रशासन की दृष्टिकोण से अगर हम देखें या फिर जनता के दृष्टिकोण से देखें। तो लॉकडाउन में किस तरह की सख्ती का पालन किया जाना ज़रूरी था और अनलॉक होते समय हमें किस तरह के एहतियात का पालन करना ज़रूरी है? कंटेनमेंट क्षेत्र की क्या चुनौतियाँ हैं, क्या मेडिकल क्षेत्र में चुनौतियाँ हैं, क्या प्रशासनिक चुनौतियाँ हैं, तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए आप दो खास मेहमान हमारे साथ हैं। सबसे पहले चर्चा की शुरुआत हम पवन बारिया साहब, सिटी मजिस्ट्रेट सागर, आपसे करना चाहेंगे कि जब भी कोई पेशेंट या मरीज़ कहीं पे कोरोना पॉजिटिव पाया गया तो सबसे बड़ा जो चैलेंज होता है या सबसे बड़ी जो चुनौती होती है वो है कंटेनमेंट क्षेत्र की। तो ये चुनौती कैसे आपके सामने आती है और किस प्रकार से आप इस पे एक्ट करते हैं, रिस्पॉन्स करते हैं, प्रतिक्रिया देते हैं?
आकाशवाणी के सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार। मैं पवन बारिया, सिटी मजिस्ट्रेट। जब भी कोई कोरोना पॉजिटिव सबसे पहले मिलता है तो उसकी जानकारी हमें जो डीन मेडिकल जो हमारे सागर में है उनके द्वारा जिला प्रशासन को दी जाती है। फिर जिला प्रशासन में एक प्रभारी अधिकारी होते हैं जिसके द्वारा हमें सूचना प्रदान होती है। तो हमारा सबसे पहला काम जो है कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग होता है कि जो पॉजिटिव है तो उसके फर्स्ट कॉन्टैक्ट में कौन कौन लोग आए हैं, हम उसकी लिस्टिंग तैयार करते हैं और उसके बाद जो कंटेनमेंट प्रिपरेशन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो बनाया जाता है।
जी। हम्म।
तो इसमें जो हमारी एक टीम होती है जिसमें मैं इंसिडेंट कमांडर, नगर निगम की टीम, पीडब्ल्यूडी की टीम और पुलिस की टीम, हम चारों लोग एक टीम में एक साथ हम एक शेड्यूल बना लिया है। मॉर्निंग एट ओ क्लॉक हम पहुंचते हैं वहाँ पे और उस घर से जो पॉजिटिव का मिला है उससे कितना area density wise, population wise, area wise, slums, उसके कुछ पैरामीटर्स हैं, इन सब के बेसिस पे हम उसका एरिया आइडेंटिफाई कर लेते हैं, उसका डिमार्केशन कर लेते हैं, वहाँ पर हम उसका पूरा उसको क्लोज बाउंड्री कर देते हैं।
जी।
तो जो पीडब्ल्यूडी वाले होते हैं वो पूरी बाउंड्री कवर अप कर देते हैं। जो नगर निगम के कर्मचारी होते हैं वो हाइड्रोक्लोराइड सोल्यूशन से पूरा सैनिटाइजेशन करते हैं।
और उसके बाद पूरी जब बाउंड्री बन जाती है तो उसमें हम हमारा पुलिस पर्सनल बैठ जाता है, जो कि सारी आना जाने पे और बाकी चीज़ें वहाँ पे देखता है।
जी जी। यानी कि बहुत वृहद प्रक्रिया है ये और कई डिपार्टमेंट, कई विभागों के समन्वय से ये काम किया जाता है।
जी जी।
बारिया साहब, इसमें आपसे एक चीज़ और समझना चाहेंगे हम, चूँकि कंटेनमेंट क्षेत्र की बहुत बात होती है, लेकिन एक आम जनता के दिमाग में इसकी एक छवि बने, एक समझ बने, इसके लिए ज़रूरी है कि लोग जाने कि कंटेनमेंट क्षेत्र क्या होता है। जैसे शुरू में जब सागर में पहला मरीज आया था कृष्णगंज वार्ड में, उसके बाद उसके आसपास के व्यापक क्षेत्र को जो है कंटेनमेंट क्षेत्र के रूप में घोषित किया गया था।
जी जी।
तो तब के समय से आज दिनांक तक कंटेनमेंट क्षेत्र में जो तब्दीलियाँ हुई हैं, क्या तब्दीलियाँ हुई हैं, क्या उसके मानक में कुछ परिवर्तन हुआ है, या आज अभी आप जो सदर बाजार या बाकी जो क्षेत्र पाए जाते हैं जहाँ पे मरीज पाए जाते हैं, वहाँ पे जो आप कंटेनमेंट करते हैं, दोनों में फर्क क्या हुआ है अभी तक?
जी जी। जब सबसे पहले हमें सागर में जब कंटेनमेंट क्षेत्र बनाया हमने तो उसमें हमने उसमें जो राज्य सरकार की जो गाइडलाइन थी कि कोविड पॉजिटिव को एपिसेंटर मानते हुए तीन किलोमीटर का डायमीटर पूरा हमें प्रिपेयर करना है। तो हमने जो कृष्णगंज शनिचरी शुक्रवारी का जो कंटेनमेंट बना था वो काफ़ी बड़ा हमने बनाया था। लेकिन समय के साथ साथ जब शासन से हमें अलग अलग निर्देश आते गए तो अभी वर्तमान में जो हमारा सदर क्षेत्र है उसमें हमने अब इसमें उसको प्रॉपर मॉनिटरिंग और प्रॉपर क्लीन अप इन सब चीज़ों को हो जाए तो इसलिए हमने अब उसको जो कोविड पॉजिटिव होता है उसके 50 मीटर्स का डायमीटर हम उसमें लेते हैं। इससे क्या होता है कि हमारी मॉनिटरिंग हम अच्छे से कर लेते हैं, सारी चीज़ें पुलिस उसमें अच्छे से देख रेख कर लेती है और सैनिटाइजेशन भी प्रॉपर हो जाता है उसमें।
पचास मीटर की परिधि का चिन्हांकन किया गया है, ऐसा आपका कहना है कंटेनमेंट क्षेत्र बनाने में। डॉक्टर प्रणय कमल खरे साहब भी हमारे बीच मौजूद हैं और नगर पालिक निगम की बहुत बड़ी भूमिका है, जैसा कि पवन बारिया साहब ने भी बताया। मरीज मिलने के बाद सैनिटाइज करना और बाकी प्रक्रिया संपन्न करना, इसमें नगर पालिक निगम की क्या भूमिका होती है, क्या कहना है आपका?
निश्चित रूप से इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण काम होता है उसके क्षेत्र को सैनिटाइज करना, ताकि वहाँ पर जो है जो भी वायरस या जो इफेक्टेड एरिया है वो इन्फेक्शन जो है वहाँ पे दूर किया जा सके।
जी। हम्म।
तो सबसे पहले हमारे यहाँ जो सैनिटाइजर इंचार्ज और टीम का है उसको इन्फॉर्म करते हैं, वो अपने टैंकर से लेके पूरे उस एरिए को जहाँ पे कोविड पॉजिटिव वाला पाया गया है उस घर से लेके 20 मीटर के दोनों तरफ उसको सैनिटाइज किया जाता है पूरी तरह से। और उसके बाद हमारे पास एक पाउडर भी है, उस पाउडर को भी सड़क पे और नालियों में और उस जगह डाला जाता है ताकि वो पूरी तरह से सेफ हो जाए जगह।
यानी सैनिटाइजेशन पूरे कंटेनमेंट क्षेत्र में नहीं किया जाता है। आपने बताया 20 मीटर का जो क्षेत्र होता है उसके आसपास का।
हाँ, निश्चित रूप से। पर हम लोग करते क्या है कि उसको करने के बाद, उसको सेफ करने के बाद पूरे वार्ड को भी सैनिटाइज करते हैं साथ में।
हम्म। जी, पूरे वार्ड को भी सैनिटाइज करते हैं। आपसे ये भी समझना चाहेंगे कि एक बार सैनिटाइजेशन के बाद ये कितने अंतराल पे होता है?
वैसे तो तीन दिन के बाद करना चाहिए, लेकिन इफेक्टेड एरिया जो रहता है उसको हम डेली उसमें सैनिटाइज कराते हैं।
डेली करते हैं। तो ये जो कंटेनमेंट क्षेत्र आप घोषित करते हैं, कितने दिन तक आप मान के चलते हैं कि यहाँ पे कंटेनमेंट बना के रखना जरूरी है? पवन बारिया साहब, क्या कहना चाहते हैं आप?
वर्तमान में जो शासन के निर्देश हैं, जिसमें जो केंद्र सरकार के एमएचए के गाइडलाइंस हैं, उसमें पॉजिटिव कोविड पॉजिटिव मिलने के 21 डेज़ तक जो है कंटेनमेंट एरिया बना रहेगा।
जी। जी।
तो उसी दरमियान जो पॉजिटिव मिला है उसका 14 डेज़ में वो कभी स्वस्थ हो जाता है, कभी उसको 17 डेज़ लगते हैं। तो 21 डेज़ का हमारा कंटेनमेंट होता है, उसमें फिर हम उसमें एक जो कलेक्टर का ऑर्डर होता है उसको हम डीकंटेनमेंट करते हैं, तो उसके बाद उसको फिर ओपन किया जाता है।
जी, यदि कंटेनमेंट के बाद मरीज की आप कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग भी करते हैं और उसके बाद उस क्षेत्र में या उसके आसपास मोहल्ले में कुछ लोग और पाए गए संक्रमित, तो उसके बाद तो स्वाभाविक रूप से ये जो समय है वो और बढ़ जाया करता होगा।
इसमें मुख्यतः ये रहता है कि उस कंटेनमेंट एरिया में जो लास्ट पॉजिटिव केस मिला उसके 21 डेज तक, मान लीजिए कि एक हमें आज मिला एक तारीख को, फिर उसके 15 दिन बाद फिर हमें दूसरा मिला, तो अब जो 15 तारीख के 21 दिन तक वो आगे बढ़ जाता है।
जी जी जी। जी।
तो इस तरह से ये जो है कंटेनमेंट एरिया के जो गाइडलाइंस है उसमें हम इसको आगे सारे सुचारू रूप से।
यानी उस क्षेत्र में जो आखिरी मरीज पाया जाता है उसके बाद से वो दिन तय किया जाता है। आपने 21 दिन की समय सीमा की बात की। डॉक्टर प्रणय कमल खरे साहब, आपसे हम समझना चाहेंगे कि जब भी किसी क्षेत्र में कोई मरीज पाया गया उसके बाद सैनिटाइज तो करना ही होता है, लेकिन साथ ही साथ कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग करना ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी और चुनौती भी होती है। ये कितने दिन में आप संपन्न कर लेते हैं?
जी हाँ, उसमें वेरी नेक्स्ट डे जो आता है हमारा, उसमें हमारी मेडिकल टीम, आंगनबाड़ी के जो टीम है वो, प्लस हमारे टैक्स कलेक्टर और सफाई दरोगा, ये मिलके एक टीम बना लेते हैं और उस वार्ड में एक एक घर के लिए टीम को दे के टारगेट दे के कि आपको पचास घर लेना है इस वार्ड से, और इस तरह पूरे वार्ड का उसमें जो है स्वास्थ्य परीक्षण कराया जाता है।
हम्म।
वहाँ हिस्ट्री भी ली जाती है और हिस्ट्री के साथ उनका परीक्षण भी कराया जाता है।
जी, किसी भी क्षेत्र में यदि कोई मरीज पाया जाता है तो मरीज पाए जाने के बाद उस क्षेत्र में एक तरह से कह लीजिए कि बहुत पैनिक की स्थिति होती है। लोग बहुत घबराए भी होते हैं, लोगों को पता नहीं होता है कि क्या करना है। तो ऐसी स्थिति में सैनिटाइजेशन भी करना, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग भी करना, लोगों से बात करना, जांच करना, कैसे उनकी काउंसलिंग करते हैं डॉक्टर प्रणय कमल खरे?
उसमें किया ये जाता है कि सबसे पहले ये जब ये पूरे प्रक्रिया हो जाती है तो हमारे जो सिटी मजिस्ट्रेट साहब हैं और माइक लेके वहाँ पे माइक की व्यवस्था रहती है और वहाँ काउंसलिंग भी की जाती है उस क्षेत्र में। और काउंसलिंग इस तरह की जाती है कि सभी लोग उसको सुन सकें। वहाँ ये बताया जाता है कि आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ये क्योर हो सकती है, बस केवल आपको अपना रोग छिपाना नहीं है, आगे आके अपनी जांच कराना है। ये बहुत जरूरी है। लोग छिपा जाते हैं, डर जाते हैं, लेकिन जब ये काउंसलिंग की जाती है तो लोग अपने आप निकलते भी हैं। फिर सिटी मजिस्ट्रेट साहब जो हमारे इंसिडेंट कमांडर भी हैं उस क्षेत्र के, उन्होंने ये व्यवस्था दे रखी है कि वार्ड के बाहर ही एक डॉक्टर की टीम बैठा देते हैं। अगर मान लीजिए कोई ऐसा है कि जो आके निकल के करा सकता है तो वो वहाँ आके अपना परीक्षण करा लेता है। उस परीक्षण के बाद भी अगर वो ठीक पाया जाता है तो उसको होम क्वारंटाइन वैसे ही भी इक्कीस दिन तक अंदर रहना है उस कंटेनमेंट एरिया में, और अगर वो संक्रमित पाया जाता है या कोई लक्षण पाए जाते हैं उसको तत्काल आइसोलेट करके और फिर अगले उसके रख दिया जाता है।
यानी जो भी कंटेनमेंट क्षेत्र घोषित किया गया है उस क्षेत्र के हर एक रहवासी को 21 दिन तक क्वारंटाइन रहना है, होम क्वारंटाइन रहना है।
निश्चित रूप जो कंटेनमेंट जो बनाया गया है।
जी, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज है। पवन बारिया साहब, इसमें मैं आपसे और जानना चाहूंगा, जैसा कि डॉक्टर प्रणय कमल खरे साहब ने बताया, कि इसमें जब आप लोगों को समझाने जाते हैं, समझाइश देते हैं, उनको बताते हैं कि आपको 21 दिनों तक क्वारंटाइन रहना है और इन नियमों का पालन करना है, तो आप लोग क्या समझाते हैं उनको? क्योंकि ये जनता से जुड़ा हुआ पक्ष है और जनता को ये समझना बहुत ज़रूरी है।
कंटेनमेंट एरिया की जो 21 दिन के जो अवधि होती है उसमें शुरुआत के पाँच दिन में कभी इतनी ज़्यादा समस्याएँ नहीं आती। हम एक बार जब उनसे माइक्स अनाउंस कर देते हैं कि आपके क्षेत्र में एक पॉजिटिव मिल गया है, सभी लोगों को मास्क का अनिवार्यता उपयोग करना है, कोई अनावश्यक घर से बाहर नहीं निकलेगा, हर दो घंटे की परिधि में आप अपने हाथ साबुन से या सैनिटाइजेशन का उपयोग करेंगे। लेकिन उसके बाद जैसे ही जैसे अवधि बढ़ती जाती है, दस दिन होते हैं, बारह दिन होते हैं, तो जो समस्या होती है अब वो कंटेनमेंट एरिया है, ना कोई व्यक्ति अंदर आ सकता है ना कोई व्यक्ति बाहर जा सकता है।
जी।
तो जो फूड डिलीवरी, मेडिसिन्स, दूध, सब्जी, ये सब चीज़ों की जो होती है वो एक सबसे बड़ा चैलेंज होता है उन लोगों के लिए।
जी जी।
तो इसमें जब भी कंटेनमेंट बनता है तो उसके दो या तीन दिन में ही हम एक ऑर्डर जारी कर देते हैं। उस कंटेनमेंट एरिया के पास का कोई राशन वाला, दूध वाला, सब्जी वाला, उसके नंबर हम ले लेते हैं और उसका एक ऑर्डर जारी करके कंटेनमेंट के अंदर अनाउंस भी करा देते हैं और चस्पा भी करवा देते हैं। लोग आके उस नंबर पे कॉल करते हैं और वहाँ पर वो व्यक्ति बैरिगेट पे आके, अंदर नहीं आ सकता वो वो बैरिगेट पे आके जो भी आवश्यक खाद्य सामग्री है, दवाई है, ये सब उनको सप्लाई कर देता है, जिससे कि फिर सभी लोगों उसको जब ले लेते हैं तो कभी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती उस चीज़ में।
जी। तो बैरिकेड से वो चीज़ें अंदर तक कैसे जाती हैं, जनता तक?
उसमें जो जनता का एक व्यक्ति जो है वो आएगा बैरिगेट तक और बाहर में जैसे राशन लेना है तो राशन का एक जो बॉय रहेगा वो प्रॉपर मास्क लगाएगा, ग्लव्स लगाएगा, प्रॉपर किट में आएगा और वहाँ तक उसको प्रोवाइड कर देता है। फिर वो वहाँ से लेके अपने घर जा सकता है।
जी, ये चीज़ें स्टैगर्ड टाइम पे अलग अलग समय पे की जाती होंगी और इसमें भी सोशल डिस्टेंसिंग और तमाम जो कोविड के नॉर्म्स हैं, नियम हैं, उसका पालन करते हुए किया जाता होगा।
जी जी बिल्कुल।
किस तरह के नियम की अपेक्षा करते हैं आप जनता की सहूलियत के लिए?
इसमें मुख्य इसमें मुख्यतः जो दो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है वो एक आपका मास्क पहनना और दूसरा सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना।
हम्म।
अभी अब जैसे हम देखते जा रहे हैं कि हमारा जो देश है लॉकडाउन से अनलॉक की तरफ जा रहा है, तो ये दो चीज़ें जो रहेंगी सबसे ज़्यादा हमें अपनी आदत में अब डालनी पड़ेगी कि मास्क का हम अनिवार्यतः उपयोग करें और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें।
जी जी जी। जी, ये न्यू नॉर्मल हो गया है समाज में अगर हमें स्वच्छ और सुरक्षित और स्वस्थ तरीके से जीवन यापन करना है। डॉक्टर प्रणय कमल खरे साहब, आप इसमें कुछ जोड़ना चाहते हैं?
हाँ, निश्चित रूप से इसमें एक व्यवस्था और दी जाती है जिसमें पुलिस की भी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण रहती है, क्योंकि वो कंटेनमेंट एरिया के उसके जो पॉइंट है, इंटर पॉइंट है, वहाँ पे वो बैठता है। लेकिन इन केस अगर मान लीजिए कोई मेडिकल इमरजेंसी किसी और को आ गई किसी और वजह से, तो ये नहीं हो सकता कि अब उसको फिर वहीं बंद रखा जाए।
जी।
तो जो हमारा पुलिस का पॉइंट है वहाँ से इंटीग्रेट से वो आके अपनी मेडिकल इमरजेंसी बताएगा। सिटी मजिस्ट्रेट साहब ने एक व्यवस्था दे रखी है, कुछ ऑटो के नंबर दे रखे हैं जो वहाँ से उस मेडिकल इमरजेंसी वाले को लेकर के हॉस्पिटल तक ले जाएगा और उस जो कॉमन हॉस्पिटल जहाँ पे ओपीडी चलती है, वहाँ पर उसका ट्रीटमेंट होगा और वो वापस आके उसको वहाँ छोड़ेगा। तो ये व्यवस्था दी जाती है।
जी। यानी किसी भी प्रकार की आपात स्थिति आने पे भी व्यवस्था की गई है, कोई बहुत घबराने की जरूरत नहीं है। इसमें दो चीजें जानना चाहूँगा। एक तो आपने चेक पॉइंट्स की बात की, तो ये चेक पॉइंट्स या बैरिकेडिंग पॉइंट्स जो होते हैं वो केवल एक ही जगह पे हैं या अलग अलग जगहों पे कई चेक पॉइंट्स हैं? पहली चीज। दूसरी चीज ये कि किसी भी पॉइंट पे, किसी भी चेक पॉइंट पे जाकर के क्या कोई व्यक्ति अपनी समस्या दर्ज करवा सकता है आपातकालीन स्थिति से संबंधित?
इसमें जब हमारे कंटेनमेंट एरिया जब बड़े हुआ करते थे, जब मान लीजिए जब उसके एक एक किलोमीटर तक हमने बनाए हैं, उस केसेस में हम पूरे एरिया के तीन तीन गेट्स रखते थे जिसपे मल्टीपल एंट्रीज और मल्टीपल एग्जिट्स होते थे।
हम्म।
लेकिन चूँकि अब वर्तमान में हमने कंटेनमेंट एरियाज जो हैं अब 50 मीटर्स के कर दिए हैं, तो हम उसमें एक ही एंट्री और एक ही एग्जिट रखते हैं, तो इसमें ज़्यादा लोगों को परेशानी नहीं आती है।
हम्म।
जब कंटेंट बनता है तो हम अंदर जाके एक पूरा एक निरीक्षण करते हैं कि कहाँ रोड है, कहाँ आने की सुविधाएं हैं, ये सब सारी चीज़ें देख लेते हैं, तो एक ही गेट से वो पर्याप्त रहता है, इससे सारा संचालन किया जाता है।
एक कोई शहर में यदि ये कह सकें कि सेंट्रल कमांड टाइप का कोई अगर हेल्पलाइन नंबर है जहां पे लोग मदद के लिए कह सकते हैं, हालांकि आपने बताया कि कंटेनमेंट क्षेत्र में अलग अलग जगहों पे चस्पा किया जाता है नंबर, वो तो लोगों के लिए उपयोगी हो ही सकता है, लेकिन इसके अलावा कोई अगर सेंट्रल कमांड की तरफ से कोई नंबर है जहां पे लोग सहयोग के लिए अपनी पुकार दर्ज करा सकें?
जी बिल्कुल। हमारे सागर ज़िले में जो कलेक्ट्रेट में हमने एक स्मार्ट सिटी ऑफिस में कोरोना कंट्रोल रूम बनाया हुआ है, जिसमें हमने जो दो लैंडलाइन नंबर हैं वो फ्लैश किए हुए हैं।
जी।
वहाँ पर कोई भी व्यक्ति अपनी किसी भी समस्या को बता सकता है, उसमें हम हमारे त्वरित निराकरण किया जाता है उससे, और जो भी व्यक्ति हैं उनके डाउट्स का भी क्लियर हो जाते हैं इस चीज़ों को लेकर।
और उसी कंट्रोल रूम में एक डॉक्टर्स की टीम भी बैठती है जो ऑनलाइन रहती है, और वहाँ पर बात करने में वो डायरेक्ट पेशेंट अगर चाहे तो खुद अपने मोबाइल से बात करता है और उससे लिंक रहता है और उसका निराकरण वो डॉक्टर वहीं पे कर देता है, ताकि आदमी ज़्यादा पैनिक ना हो, ज़्यादा घबराए नहीं।
जी, डॉक्टर प्रणय कमल खरे साहब। हम्म। जी जी, बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं ये। और यदि कंटेनमेंट क्षेत्र में हम बात करें, वहां पे कोई मरीज पहले पाया गया, मरीज के बाद और भी लोग उसके संपर्क में आए होंगे, बहुत सारे लोगों को लग सकता है कि शायद मैं इस व्यक्ति के संपर्क में आया, तो संपर्क में आए हुए व्यक्ति वो क्या सबकी जांच प्रशासन की तरफ से हो जाती है, या किसी की जांच नहीं भी हो पाई तो उस व्यक्ति की जांच के लिए अपने आप को संदिग्ध मानता है, उसके अंदर कोई ऐसे लक्षण प्रकट होते हैं या कभी-कभी नहीं भी होते हैं, तो क्या वो सीधे जो dedicated Covid hospital Bundelkhand medical college है वहां पे जाए, या फिर स्वास्थ्य अमला वहां पर कंटेनमेंट क्षेत्र में आकर के उस व्यक्ति की जांच करेगा? दोनों में से क्या होता है, क्या कहना है पवन बारिया साहब आपका?
दीपक जी, आपका बहुत ही अच्छा सवाल है ये। बहुत से लोगों को ये डाउट्स होते हैं।
हम्म।
इसमें मैं सभी के सभी को ये बताना चाहूँगा कि जब भी कोई पॉजिटिव व्यक्ति मिलता है तो सबसे हमारी सबसे पहले कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग होती है उसके।
जी।
हम उससे पूछते हैं कि आप पिछले तीन चार दिन में आप किस किस के संपर्क में आए, हम उसकी लिस्टिंग करते हैं और हम उन सभी व्यक्तियों को एक इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन किया जाता है उनको। हम बाकायदा उन सभी लोगों को एक बस में, हमने यहाँ सागर में दो तीन जो हमारे इंस्टीट्यूशन को हमने क्वारंटाइन सेंटर बनाया हुआ है, वो वहाँ पर आते हैं और वो पाँच से छः दिन उनको रखा जाता है, उनका टेस्ट सडनली नहीं किया जाता है, क्योंकि जो लक्षण है, जो सिम्टम्स हैं, वो एक दो दिन में नहीं आते हैं।
जी।
पाँच छः दिन होने के बाद फिर अगर किसी को लक्षण डेवलप होते हैं, तब हम उसका सैंपल लेते हैं। तो जो भी फ़र्स्ट लाइन ऑफ़ कॉन्टैक्ट है, जो हाई रिस्क होते हैं, उन सभी लोगों को आइसोलेट किया जाता है। इसमें सभी व्यक्ति जो है, वो सामने आते हैं कि सर हम उसके संपर्क में आए थे, हम शाम को उसके साथ बैठते थे, तो हम उन सभी लोगों की लिस्ट बनाते हैं, उनको उनके घर से जो हमारी एंबुलेंस है, उनसे हम उनको शिफ्ट करते हैं इंस्टीट्यूशन में और पाँच छः दिन तक वो रहते हैं। फिर अगर उनमें लक्षण डेवलप होते हैं तो उनका सैम्पलिंग होता है, नहीं तो फिर वो फोर्टीन डेज़ तक रहने के बाद फिर हम उन्हें फ्री कर देते हैं।
ये तो फ़र्स्ट लाइन ऑफ़ कांटेक्ट की बात हुई कि पहली दफ़ा प्रथम दृष्टिया जो व्यक्ति सीधे उसके संपर्क में आया है। डॉक्टर प्रणय कमल खरे साहब, आपसे हम जानना चाहेंगे कि किसी व्यक्ति के अंदर मान लीजिए उस कंटेनमेंट क्षेत्र में कोई लक्षण आता है और उसको लग रहा है कि वो संदिग्ध कोरोना मरीज़ हो सकता है तो ऐसे में क्या वो बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज जाए या यदि हेल्पलाइन नंबर पे आपको फ़ोन करता है तो आप भी वहाँ पहुँच सकते हैं?
सबसे पहले तो वो हेल्पलाइन में अगर फ़ोन करता है तो जो हमारी आरआरटी टीम जो बनाई गई है, करीब पाँच सात टीमें शहर के लिए दी गई हैं, वहाँ से सीधा आरआरटी टीम वहाँ जाती है, उसके पास जो संक्रमित व्यक्ति है जो अपनी शंका ज़ाहिर कर रहा है और उसकी वहाँ जाँच होती है।
जी।
उस जाँच के पश्चात जो है उसको फिर वो लोग निर्णय लेते हैं कि इसको कोविड नाइन्टीन जो हॉस्पिटल है वहाँ भेजना है या पहले हमको आइसोलेशन में रखना है इसको। उसी के बाद फिर उसको स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ाते हैं।
बहुत महत्वपूर्ण बात है। पवन बारिया साहब, एक चीज़ आपसे और हम समझना चाहेंगे कि कई बार जब आप किसी क्षेत्र में जाते हैं, कंटेनमेंट क्षेत्र में जाते हैं, तो कई बार जनता के बीच और प्रशासन के बीच तनातनी की स्थिति भी उत्पन्न हो जाती है कई बार। तो वो स्थितियाँ क्यों उत्पन्न होती हैं और उनके समाधान के लिए आपकी तरफ़ से जनता को क्या समझाइश दी जाती है, या अभी भी मान लीजिए किन्हीं क्षेत्रों में आपको जाना पड़ेगा तो जनता इन चीज़ों के लिए कैसे तैयार है, उनका माइंड मेकअप कैसे हो सके, आप क्या कहना चाहेंगे उनके लिए?
कंटेनमेंट एरिया में जो अभी दो माह का अंतराल हो गया है, जिसमें हमारे सामने जो मुख्य कुछ समस्या आई हैं, वो आई हैं भोजन सामग्री को लेके, जिसमें राशन हो गया है या जो हमारे जो बीपीएल धारक हैं या जो बीपीएल से ऊपर आते हैं जो कि निर्धन है, असहाय हैं, तो ऐसे लोगों को अगर हम प्रॉपर टाइम पे उनको जो राशन है, दूध है, फल है, सब्जी है, पानी है, गैस है, ये आवश्यक सामग्री अगर हम समय पे पहुँचा देते हैं तो सारी चीज़ें आसानी से सभी लोग समझदार हैं, सभी लोग सहयोग करते हैं, तो कभी इस प्रकार की कोई समस्या नहीं आती हमारे सामने।
जी। जी, सभी लोग समझदार हैं और सभी लोग निश्चित रूप से प्रशासन का सहयोग करते हैं और प्रशासन भी अपने तरीके से पूरी मुस्तैदी से काम करती है और लोगों को समय पर चीज़ों को मुहैया कराती है। पवन बारिया साहब, आपसे हम एक चीज़ और समझना चाहेंगे कि चूँकि अब अनलॉक की तरफ़ बढ़ रहे हैं, लोगों का मूवमेंट भी शुरू हो रहा है, आना जाना भी शुरू हो रहा है, तो इसमें जो लोग एक शहर से दूसरे शहर में या एक राज्य से दूसरे राज्य की तरफ़ जाना चाहते हैं अपने काम के सिलसिले में, व्यवसाय के सिलसिले में, रोज़गार के सिलसिले में, किन्हीं कारणों से, तो उनके लिए क्या अभी ई पास की जो व्यवस्था पहले निर्धारित थी वो व्यवस्था क्या अभी भी लागू है?
राज्य शासन के द्वारा जो अभी नवीन निर्देश प्राप्त हुए हैं, उसमें अब एक शहर से या एक ज़िले से दूसरे ज़िले या एक राज्य से दूसरे राज्य जाने के लिए जो ई पास की आवश्यकता थी, अब उसे समाप्त कर दिया गया है। लेकिन फिर भी कुछ प्रोटोकॉल्स हैं जिसका पालन करना सभी आम नागरिक के लिए अनिवार्य होगा। कोई भी व्यक्ति अगर किसी दूसरे शहर से अगर किसी दूसरे शहर में आता है तो उसे वहाँ के कंट्रोल रूम में सूचना देना पड़ेगी और वहाँ पर उसे 14 डेज़ के लिए अपने आप को एक ऑब्जर्वेशन में रखना पड़ेगा उसको। वो बाकायदा अपना सारा काम ऑफिस का और ये सब कुछ कर सकता है। उन 14 डेज़ के बीच में अगर उसको ऐसा लगता है कि मुझे कुछ ऐसे सिम्टम्स आ रहे हैं, सर्दी, ज़ुकाम, खांसी, सांस लेने में तकलीफ है, तो वो वहाँ की जो भी फ्लू ओपीडी रहेगी जिस भी शहर की, वहाँ पे जाके वो इस चीज़ की जानकारी दे सकता है।
अच्छा, एक चीज़ इसमें यह भी है कि अभी होम क्वारंटाइन रहने का एक, एक सिलसिला है, वो अभी लागू है। जैसे कोई व्यक्ति इंदौर से या भोपाल से या किसी एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाता है तो वहाँ पे आने के बाद उसको घर में क्वारंटाइन किया जाता है। ये अवधि चौदह दिन की थी अभी तक, तो क्या इसमें अभी कुछ नवीनतम परिवर्तन किए गए हैं, कुछ नवीनतम इसमें संशोधन किया गया है?
जी जी बिल्कुल, इसमें अब ऐसा कर दिया है कि जब भी आप किसी दूसरे शहर में जाएंगे तो वहाँ पर आपको उसकी जो लोकल बॉडीज़ है वहाँ पर उसको सूचना देना पड़ेगी। जैसे हमने सागर में ही व्यवस्था की है कि अगर कोई दूसरे शहर या ज़िले का व्यक्ति अगर सागर में आता है तो वो सबसे पहले अपनी सूचना जो संबंधित थाने में देगा, उसके बाद जो कोरोना कंट्रोल रूम में देगा, उसके बाद जो ये चौदह दिन का क्वारंटाइन पीरियड का जो अवधि है वो अब हम उसको थोड़ा हमने बदलाव किया है। वो ज़रूरी नहीं है कि वो घर में क्वारंटाइन रहेगा, वो अपना दैनिक रूप का जो भी कार्य है वो कर सकता है। लेकिन अगर उसको लगता है कि पाँच छः दिन के बीच में अगर उसको कुछ ऐसे तबीयत ठीक नहीं है तो वो जो भी हमारी संबंधित जो बीएमसी है जैसे यहाँ पर है और जिला अस्पताल है, वहाँ पर जाके उसकी वो जांच करवा सकता है। तो एक जो चौदह दिन का कंपलसरी क्वारंटाइन चीज़ थी, अब वो चीज़ रिलैक्स कर दी गई है।
जी, यानी वो अपने नियमित काम को कर सकता है यदि वो स्वस्थ है तो, ऐसा आपका कहना है।
जी बिल्कुल।
डॉक्टर प्रणय कमल खरे साहब, एक चीज़ आपसे और समझना चाहेंगे, चूंकि इन चीज़ों को लेकर के बहुत चर्चा हो रही है। जब भी कोरोना का कोई मरीज डेथ करता है, उसकी मृत्यु होती है, तो उसके बाद उसके डिस्पोजल के लिए किस प्रकार की प्रक्रिया अपनाई जाती है, उसके निस्तारण के लिए, शव के निस्तारण के लिए?
और उसमें जो थ्री लेयर बैग्स होते हैं उसके अंदर उसकी बॉडी रखी जाती है और उसको फिर एम्बुलेंस से लेकर के सीधा जहाँ अगर मर्चरी से सीधा शिफ्ट करते हैं शमशान घाट या जहाँ पे इनका कास्ट के हिसाब से जहाँ जैसा है उसके वहाँ पे ले जाते हैं और वहाँ पे फिर बर्न करने का है जो प्रोटोकॉल है कि बर्न ही करना है, तो इसीलिए फिर शमशान घाट में ले जाके और हमारी निगम की जो टीम रहती है वो जाके वहाँ पर पीपीई किट पहन के और उनको बड़ी सावधानी पूर्वक उसको बॉडी को बर्न करा देते।
अभी इसमें शादी विवाह और इस तरह के डेथ बॉडी के डिस्पोजल के लिए इसमें कुछ लोगों के सीमित संख्या को निर्धारित किया गया है, कितनी संख्या है ये अभी?
अभी जो हमें नवीन निर्देश जो प्राप्त हुए हैं राज्य सरकार से तो उसमें अगर किसी व्यक्ति की डेथ हो जाती है तो उसमें अंतिम संस्कार में न्यूनतम जो है 20 लोग से ज़्यादा जाने की अनुमति नहीं रहेगी। और अगर कोई भी शादी समारोह रहता है तो उसमें 50 लोगों की संख्या निर्धारित की गई है, उससे ज़्यादा की संख्या पे अनुमति नहीं रहेगी। उसमें उनको जो भी संबंधित वहाँ के एस रहेंगे, उनसे अनुमति लेना अनिवार्य रहेगा उसमें।
जी, बहुत महत्वपूर्ण बातें आपने बताई पवन बारिया साहब। अब कार्यक्रम के आखिरी चरण में हम आप दोनों ही मेहमानों से जनता के लिए अपील चाहेंगे, चूँकि अब अनलॉक की तरफ हम बढ़ रहे हैं तो चुनौतियाँ बहुत बढ़ गई हैं। पहले हम घर में थे तो सुरक्षित थे, लेकिन अब हमें बाहर भी सुरक्षित रहना है तमाम एहतियात का पालन करते हुए। तो अनलॉक की तरफ जब हम बढ़ रहे हैं तो हमें किस तरह की जो चुनौतियाँ आएँगी उसका सामना करने के लिए तैयार रहना पड़ेगा। पवन बारिया साहब, क्या कहते हैं आप?
हम अभी जो हमारा पूरा विश्व जो इस कोरोना महामारी को देख रहा है तो इसमें जो सबसे पहले हम जो इसकी वैक्सीन का अभी इंतज़ार कर रहे हैं तो जब तक वैक्सीनेशन नहीं आ जाती तब तक हमें दो बातों का बहुत ध्यान रखना होगा। हमें एक तो सोशल डिस्टेंसिंग हमारे जीवन का एक जो एक दैनिक उसे मान लेके उसको धारण करना होगा और एक जो मास्क है, दो चीज़ें जो मैंने पहले भी की थी, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना और मास्क को पहनना, ये दो चीज़ों को हमें अपने बिहेवियर में लाना पड़ेगा। उसके साथ ही आगे तक हमें जब तक कि कोई वैक्सीनेशन ना आ जाती तब तक हमें इसका पालन करना पड़ेगा।
जी, ये दो चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण हैं और ये हमारे लिए जीवन रेखा है, लाइफ लाइन है। इन चीज़ों का पालन करना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर प्रणय कमल खरे साहब, आखिरी में आपसे भी हम चाहेंगे कि चूंकि आपका चिकित्सकीय अनुभव भी है तो आप अपने अनुभव के आधार पे और नगर निगम में आप डिप्टी कमिश्नर के पद पे भी कार्यरत हैं, तो दोनों चीज़ों का आपको अनुभव है, तो आप क्या कहना चाहेंगे आप जनता के लिए जो सड़क पे आ रहे हैं, अपने कार्यालय में काम करने के लिए आ रहे हैं, उनको किन चीज़ों का पालन करना बहुत ज़रूरी है आज के समय में?
जी देखिए, सागर आकाशवाणी के सभी श्रोताओं से मैं ये कहना चाहूँगा कि मास्क लगाकर जरूर रखें। जैसा कि अभी बताया सिटी मजिस्ट्रेट साहब ने कि अपनी दूरी आपस में दो गज की दूरी बहुत ज़रूरी, इसको पालन करें और हाथ भी साबुन से धोते रहें, सैनिटाइजेशन करें। साबुन सबके घरों में होता है, साबुन से हाथ धोएं और खुद भी सुरक्षित रखें और दूसरों को भी सुरक्षित रखें।
पवन बारिया, सिटी मजिस्ट्रेट सागर और डॉक्टर प्रणय कमल खरे, डिप्टी कमिश्नर नगर पालिक निगम सागर से आप हमारे बीच आए और कंटेनमेंट क्षेत्र की चुनौतियाँ, किस तरह के जो नियम और कायदे का पालन किया जा रहा है, किस तरीके से नवीनतम संशोधित जो आदेश आ रहे हैं उसका क्रियान्वयन किया जा रहा है और जनता को इन तमाम कंटेनमेंट और कोरोना के संक्रमण काल में किस तरह के एहतियात का पालन करना बहुत जरूरी है, खासकर इस संदर्भ में कि जब हम अनलॉक की तरफ जा रहे हैं और अपनी नियमित दिनचर्या की तरफ वापस आ रहे हैं। तमाम मुद्दों के बारे में आपने बहुत विस्तार से हमारे श्रोताओं को बताया, आपने वक्त निकाला अपने व्यस्ततम कार्यक्रम में से लोगों को जागरूक किया। आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
थैंक यू, नमस्कार।
कंटेनमेंट क्षेत्र की चुनौतियाँ, इस विषय पर अभी आप सुन रहे थे परिचर्चा। परिचर्चा में भाग ले रहे थे सिटी मजिस्ट्रेट सागर पवन बारिया और डिप्टी कमिश्नर नगर पालिक निगम सागर डॉक्टर प्रणय कमल खरे। परिचर्चा का संचालन कर रहे थे दीपक निषाद और समन्वय था डॉक्टर संजय सिंह वर्मा का। ये आकाशवाणी का सागर केंद्र है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन 102.6 मेगाहर्ट्ज पे।